आज मैं बनाने जारी हूँ छोलो की बिरियानी जो के बहुत ही इजी है तो इस प्राइसे पीक अपने घर पे ज़रू ट्राइ कीज़ेगा तो मैंने लिए है एक पैन और इसमें मैं वन कब के करीव पे इसमें आइल डाल रही हूँ आइल को मैं नीम गरम होने दूंगी पहले फिर इसमें मैं बाकी चीज़ एड़ करूँगी मीडियम फ्लेम रखना है हमने अब मैं इसमें चार से पांच मीडियम साइज की प्यास जो मैंने बारिक चॉप की थी वो डाल रही हूँ और इसे मैं मीडियम फ्लेम पर ही फ्राइ करूँगी अब मैं इसको लाऊंगी अच्छे तरीके से मीडियम फ्लेम पर ही हमने इसको भी पकने देना है प्यास को भी हम प्राइ होने देंगे थोड़ी देर तक देखें प्यास हमारी जो है वो गल्डन ब्राउन हो चुकी है गल्डन ब्राउन हो जाएगी तो अब हम इसमें भी थोड़ी दे में अधरक लसन डालेंगे इस तरीके का करण लाना है अपने सजादस को नहीं जिलाना हमने इसमें डाल दिया है एक से देर चमची करीब हमने इसमें अधरक लसन पिजा वो शामिल कर दिया है और इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे ताके जो हमारी बिरियानी का मसाला जो भी हम बना रहे है वो जले ना तो हमने इसको मीडियम फ्लेम पे ही भूनना है अभी मसाले को हम थोड़ा सा भूनने देंगे ताकि जो हुमारे अध्रक लस्टन की जो स्मेल होती है वो निकल जाए इसको ही लाएंगे अच्छी तरीके से इसे बबल्स बनने लग जाएंगे तो अब हम इसमें डालेंगे पांस से छे मैंने बारिक टिमांटर काट लिये हैं मिडियम साइस के वो डालती है हमने हिलाएंगे इसको अच्छी तरीके से आप जितना बना रहे हैं उस हिसाब साब कॉंटिटी रख सकते हैं इसको थोड़ा से बूनेंगे हम अब इसमें मैं आठ से दस साबु थरी मिर्चे डाल रहे हूँ इसको हिला लेंगे फिर अच्छी तरीके से हिला लिए इसको अच्छी तरीके से हमने देखें यह भूनने लग गया है हमारा मसाला तो अब हम इसमें दो से तीन चम्मच इसमें धही शामिल कर देंगे हम अच्छी तरीके से फिर से हिलाएंगे हम इसको हिला लिया हमने इसको अब हम इसमें थोड़ा सा पुदीना डालेंगे पुदीने से चामलो का लुग भी अच्छा हता है और टेस्ट भी अच्छा होता है तो मैं इसमें ज़र इसलिए डालती हूँ आप चाहें तो डालें और नहीं डालें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें अब हम इसमें थोड़ा सा प्रियानी मसाला शामिल कर रहे हैं आपको इससे भी ब्राइंड का प्रियानी मसाला इसमें शामिल कर सकते हैं हिलाएंगे इसको अच्छी तरीके से अब इसको थोड़ा सा हम भूनने देंगे मसाले को तीन से चार मिनट तक हम इसको भूनेंगे फिर हम इसमें डाल देंगे चने जो मैंने पहले से ही उपाल कर रखे थे वो चने हम इसमें शामिल कर देंगे तकरीपान आधे से एक पाउ के करीब मैंने इसमें चने शामिल कर दिये हैं अब मैं इसको अच्छी तरीके से हिलाऊंगी, इसको अब हमने ओवर कोक नहीं करना क्योंकि चने हमारे अल्रेडी बॉयल हैं, तो हमने इसको सिर्फ तीन से चार ये पांच मिनिट तक इसको बस मीडियम फ्लेम पे थोड़ा सा भूनना है, मसाले को, अब हमने लिया है, नेक्स जो हमारा मेथट है, उसमें मैं पैन में, मैंने लिये हैं चावल, उसमें मैंने डाल दिये हैं दो चमज नमक, अब मैं चावलों को बॉयल करूँगी, और इसमें थोड़ा सा ओयल डाल दूँगी, यह चावल मेरे बॉयल हो चुके हैं, तो मैं अब इनकी लियर्स बनाऊंगी, थोड़े से चावल मैं निकाल लूँगी, ताके उसकी लियर बना सकूँ मैं, तो यह फर्स लियर मैंने बॉयल राइस की रखी है, सेकंड लियर जो मैंने मसाला बनाए, ग्रेवी बनाई है, वो लगाऊंगी मैं सेकंड लियर उसकी, यह सेकंड लियर मैंने छोलो का जो ग्रेवी बनाई ही वो लगा रही हो सेकंड लियर में इसके बाद मैंने जो थोड़े से बोइल चामल निकाल लिये थे वो डाल रही हूँ मैं इसमें, यह धाड लियर हमारी बन गई है और चामलों को मैं फिला लूँगी अब मैं इसको ढग कर थोड़ से दर दो से तीन मिनट पकने दूँगी फिर इसमें मैं थोड़ से जर्दे का रंग शामिल करूँगी केवडे में डाल कर अब मैं इसको ढग कर इसको दम होने दूँगी जब हमारे चावल दम हो जाएंगे तो देखें कि ते खुबसूरत से लग रहे हैं हमारे चावल इसको अच्छी तरीके से हिलाएंगे हम ताकि हमारे जो मसाला हमने लेयर बनाएती वो सारे चावलों में मिक्स हो जाए इस फुराइसिपिक को अपने घर में ज़रू ड्राइ किची का बहुत एजी और बहुत टेस्टी बनती है ये बिर्यानी मेरे चानल को ज़रू ज़रू सब्सक्राइब कर लिजिएगा और मेरे चानल को देखते रहेगा थैंक यू और यह हमारी बिर्यानी तैयार हो चुकी इसको आप सर्फ कर लें हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टो माई चैनल आज हम बनाने जारे हैं बीफ बिर्यानी जो बक्रेदी स्पेशल है आप अची के तो मैंने लिया है आइल मैं डालूंगे जरुआ हमारा नेम गरम हो जाएगा तो फिर हम उसमें डाल देंगे हमारी प्यास को अपने मीडियम फ्लम पर व्रेंक करना है और मैक शुर कर लें कि प्यास जो है वो बारिक होनी चाहिए मोटी नहीं होनी चाहिए जादा तो आपने प्यास को फ्राइ कर लेना है जब प्यास हमारी इस तरी के कि पिंक होनी लग जाएगे तो इसको डाग कलर देंगे थोड़ा सा उसके बाद हम इसमें डाल देंगे अद्रग लेसन का पेस्ट अब इसमें अद्रग लेसन का पेस्ट शामि प्रूच यां को बहुता है जो भिश। करना है ऑद खोले हमारा भीफ को जिए गुष अब आपकल चाहिको अफ रणने के बाद अब धुक्ष के भीफ को लिएटी जान के आपने डाले है वने का जान ऑपकल दोस्त भिशीत तारिका से ऊकल लेहे हैं अब याज में दालें शान मसाले का पैकच के जो के बंबर विर्यानी मसाले का होता है अब ये प्रित तरीके से उना गें ये भी बाद के यूड़ाइड पाकूछ अब दालंगे जालें यूज हो दो मिनिटर अच्छर क्पिता डालने के गादった कंदे च्चरम से अच्छह दालने के बाद युलाने य र shortest tai छे अच्छह दालने के बाद फो इसके तरीके से मेक्ष हो जाये गा तो इसके बाद युलाई दही डालेंगे हम और अगर अभी तक आप लिगाने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें दही डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे मिक्स करने हैं थोड़ा से ठुदीन पतप और फोड़ी इसी सब्सक्राइम लें भर जड़ें हम इसमें डालने के बाद हम पेर मिक्स करने हैं अब हम इसमें डाल देंगे तीन ग्लास पानी क्योंके यह बीव कोश है यह थोड़ा टाइम लेता है गल्ले में तो हम इसमें थोड़ा जादा पानी इसमाल कर रहे हैं जैसे इसमें अब बाल आजाएगा तो आप इसको कवर कर देना और इसको पानी जब ठीजाए थोड़ा सो रहे जाए फिर इसको कवर है उसको अब इसको कवर करके रहें कि आनि देंगे अपता, पानी के लिए आडु के लिए इसनम लाक पनी तरह कोश्कोच कोश्का, अब आलोगल के लिए बाद इक्ट्रा पानी डालना देगा बिरियानी का सब्सक्राइब श्लीम बिरियानी मसाले को सब्सक्राइब घ्ल हुआएइ अब दियानी के लिए देग सकते है आप लिएस के लने 2 लियर लगा दिया इस तरीके से सालन को भिष्ट भी लेएं और थज लेयर अब हम दुबारा से लगाएंगे बैल राइस की जो हमने थोड़े से निकाल के रह लिये थे इसको भी फिला लेंगे और इसके बाद हमने के विरें में जड़े का रंग मिला के रखा था वो डालेंगे इस बीस दिख इपर से यह डालने के बाद हम इस पे थोड़ अपड़ीने के पत्ते अकनिष दालेंगे इसको cover करके 넘 होने के लिए इसको पांसे दस मिनट के बाद हमारे चौबल अच्छी तरीके से दम हो चुके हैं तो इसको अच्छे तरीक से हिला लेना है यह देखें आप देख सकते हैं बिल्कुर पर्फेकली बिर्यानी हमारी तयार हो चुकी है जैसे हम इसको हिला लेंगे तो दो मिनट हमने इसको और दम देनी है बीजया सब्सक्राइब बिर्यानी कई द्ब्राइब If you can add this rest, बीजया सब्सक्राइब ते अपर किरिजा को दूंगा सब्सक्राइब य दूमिया करानी highlight यदे कैन प्रश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश् झाल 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 झाल